हमने देखा है पिछले कुछ महीनों से खराब परफॉर्मेंस सेल्स के फ्रेंट पर देखने को मिल रही है आपकी नतीजों को लेकर क्या एक्सपेक्टेशन से हैं अगर हम वालिम गुरोध देखे तो इनकी जो फार्म एक्विप्मेंट बिजनस है ट्रैक्टर सेल्स लगातार नेगेटिव गुरोध दिखा रहे हैं और ये काफी प्रॉफिटबल सेग्मेंट है कंपनी के लिए तो आने वाले नतीज़े में मिझे लग रहा है कि क्लियरली याई वाई वाई बिसनस पे तो एक अच्छा कासा डिप देखने को मिलेगा क्लियरली अगर हम consolidated business भी देखे तो यहाँ पे definitely जब तक tractor sales positive territory में नहीं आते हैं जब तक hopefully you know farm equipment से इनको एक volume trajectory positive नहीं आती क्योंकि क्लियरली काफी inventory pile up system में हो चुका है और Mahindra जो काफी pan India बड़ा tractor player है हमने देखा है कि इस कारण हो सकता है कि numbers में एक थोड़ा सा दबाव आएगा मेरे ख्याल से SUV sales में भी हमने देखा है कि sale growth 8-9% पे यह अटकी है यहाँ पे भी double digit growth नहीं आ रहा है तो यहाँ पे जब तक कोई नए product launch नहीं होते तब तक हो सकता है कि share एक negative bias से ही trade करें ओके तो यह राया आती ही इन सारे share पे लेकिन ना